आज सुबह में करीबन साथ बजे हमारा किसंगन जिले में बिहार के बारहमी बटेलियन है उसी की एक बीओपी है आमबारी उस बटेलियन के तेरह आदमी गस्ती में गये हुए थे गस्ती में जाने के सब्वें उन लोगों ने देखा कि डीजर लेके कुछ इसमगला जा रहे है नेपाल बोडर की तरफ नेपाल की तरफ ने लोगों ने उसे चैज किया तो भागने लगे तो हमारे दो जबान अपना हथियर Jenga को दे कि उसका पिछा करना अना शुरू किया और पिछा करने में गलती से वह लोग इंटरनेशनल बडर क्रॉस कर गया और अस तरफ उनका पीछा करते हुए दो एस्मग लड़ों का उससे सीज भी किया देर सो लिटर करीबन डीजल सीज भी हुआ और लेके भाग रहे थे तो उनको पीछा कर रहे तो उसी इस्तिति में वहां गौवाले ने इन लोग को दुनों जो हमारे इनिफॉर्म में जवान थे हतियार न वह लोग आ गया है और दोनों जवान को अपने पोस्ट में ले गया है और इधर जो हमारे पीछे चुटे हुए जो एक 11 जवान थे एक सबिस्पेक्टर था उसके अधिन में वह जवान को पता चला कि उस तरफ चले गया है उनका पीछा करते हुए जो इन लोग भी आए त यह लोग भी वहाँ गया है जो कि बीओपी में अभी तेरह कुल हमारे आदमी एपीफ के पोस्ट में बैठे हुआ है इसकी जानकारी दे दी गई है हमारे पता अधिकारी वहाँ पहुंच गया है हमारे कमार्नेंट वहाँ पर बॉर्डर पे है वो बातचित कर रहा है उधर से भी पुलीस के अधिकारी और एपीफ के अधिकारी दोनों पहुंच गया है उन सिर्शस्तर पर भी डीजी और नेपाल एपीफ के आईजी की भी बात हो चुकी है और यह देखा गया है कि इसमें गलत फाहमी में यह गुश गया थे दोनों जमान और इसमगलर का पीछा कर करते हुए घुसे थे और इस बात को समझ दी रहे हैं जल्दी छोड़ दिया जाएगा अब वहां से यह ख़वर आ रही है कि सायद वह लोग जो वहां पर नेपाल के कुछ नागरिकों ने उसे गहर रखा है पोस्ट के अगल बगल जादे आदमी जमा हो गया है तो वह डिस झालय को जैडर से यह जाएगा जाव से यही हुप, जार इस ऑती जँ जए लुक अगल strategy उश़ गधिश पंपते है जंक हूँ कर को समय कुछ एगवर जब शेक भ्म ऊचल एग